स्वागत है आप सभी का tech study I T I YouTube channel पर fitter trade theory C B T examination questions की सीरीज में आज हम लोग करेंगे Part 20। इसके पहले सेकेंड ईयर के उन्नीस पार्ट हो चुके हैं, तो अगर आप सेकेंड ईयर में हैं एंड पढ़ाई अच्छे से कर रहे हैं अपनी, तो प्लीज़ उन पार्ट्स को ज़रूर देखिएगा। डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दे दी है प्लेलिस्ट की, वहाँ से आप जाके फिटर थ्योरी के साथ साथ एम्प्लॉयबिलिटी स्किल, वर्कशॉप कैलकुलेशन व ड्राइंग की प्लेलिस्ट का भी एक्सेस कर सकते हैं और वहाँ से अपनी पढ़ाई कंटिन्यू कर सकते हैं। तो ये है पार्ट नंबर बीस। इसके बाद एक पार्ट आपका और रहेगा, फिटर सेकेंड ईयर आपका पूरा कंप्लीट हो जाएगा इस चैनल पे। फर्स्ट ईयर पहले हम कंप्लीट करा चुके हैं, तो आप लोगों ने स्टडी अच्छे से की भी होगी। एंड चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा, साथ में वीडियो को लाइक भी कीजिएगा और Telegram पे भी हमारे साथ आप जुड़ सकते हैं। यहाँ पे स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन नंबर दो सौ छब्बीस से और दो सौ पचास तक के क्वेश्चंस करेंगे। लास्ट में सभी पार्ट की तरह जैसे हम रखते हैं आपके लिए एक रिवीजन के लिए बोनस क्वेश्चन आप सबके लिए है, उसका आंसर हम आप सबसे उम्मीद करेंगे कि आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताएंगे एक बार। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन है पहला यहाँ पे, which is a system of two or more pulleys with a rope threaded between them, यानी दो या दो से अधिक पुलीज हों, उनमें जो रोप हो ना वो लगाई गई हो, तो उसे हम क्या कहते हैं। जो क्या है उनके बीच रोप से पिरोए गए दो या अधिक पुली का जो एक प्रणाली है उसे क्या कहते हैं। तो इसे क्या कहेंगे, डिफरेंशियल होइस्ट कहेंगे, पुली ब्लॉक कहेंगे, स्पर गियर होइस्ट कहेंगे या केम अलोंग चेन होइस्ट कहेंगे। तो राइट आंसर है come along, sorry right answer आपका, उसे हम लोग कहते हैं पुली ब्लॉक। आप सबने देखा भी होगा, कुछ इस तरह से होता है आपका पुली ब्लॉक। ठीक है, अगला क्वेश्चन है what the name of the crane. इस क्रेन का आपको नाम बताना है क्या है। देखिए एक पिलर टाइप का आपको दिख रहा होगा ना, पिलर दिख रहा है, उस पर आपकी क्रेन है, इस पर इस पर ऐसे मूव कर सकती है। ठीक है, तो इसे हम लोग कहते हैं पिलर जिब क्रेन। एक जिब क्रेन का टाइप है, पिलर पे है इसलिए पिलर जिब क्रेन बोल रहे हैं इसको। कुछ इस तरह दिखती है आपको एक्चुअल में, अगर आप देखेंगे कुछ इस तरह दिखेगी। आपका पिलर हो गया, इस पर आपकी इसकी आर्म हो गई, जिस पे ये आपकी क्या चल सकती है, क्रेन जो है चल पाएगी। इसे आप ऑपरेट कर सकते हैं, यहाँ पे मोटर वगैरह लगी हुई है। ठीक है, और टाइप की क्रेन्स जो होती हैं आपकी, जैसे इसे देखिए क्या कहते हैं, इसे हम लोग गैंट्री क्रेन बोलते हैं। ये चल भी सकती है, इसे क्या बोलते हैं, गैंट्री क्रेन। इस तरह से दो बीम के ऊपर रहती है, जनरली वर्कशॉप के अंदर वगैरह इसे यूज करते हैं। ठीक, एक ट्रैवलिंग क्रेन भी होती है जो हर जगह चल सकती है। ये आपकी ब्रैकेट जिप क्रेन है। एक ब्रैकेट में क्या किया हमने, क्रेन को माउंट कर दिया, उसे हम लोग ब्रैकेट जिप क्रेन बोल देते हैं। पिलर पे है तो पिलर जिप क्रेन बोल देते हैं। इस तरह से इसके नाम होते हैं सबके। अगला क्वेश्चन है what the name of foundation bolt. इस फाउंडेशन बोल्ट का आपको नाम बताना है। फाउंडेशन बोल्ट आप सबको पता है, मशीन के बेस वगैरह को मशीन को फर्मली पकड़ने के लिए यूज किया जाता है, एंकर बोल्ट या फाउंडेशन बोल्ट। तो इसका नाम क्या है, इसमें आप देखेंगे वाशर लगे हुए हैं कुछ, जो कि क्या है कोनिकल शेप में आपको दिख रहे होंगे। तो इसे हम लोग बोलते हैं कोनिकल वाशर फाउंडेशन बोल्ट। क्या बोलते हैं, कोनिकल वाशर फाउंडेशन बोल्ट।
नेक्स्ट है question, which wire rope strands are twisted in the same direction. Wire rope मतलब होता है ना तार की बनाई हुई रस्सी, ठीक है। किस प्रकार के तार की रस्सी जो है एक ही दिशा में, जो तार होते हैं ना वो एक ही दिशा में ट्विस्टेड रहते हैं, बुने हुए रहते हैं, ट्विस्ट रहते हैं ऐसे, ठीक है। फिगर दिखाएंगे हम आपको। चार ऑप्शन यहाँ पे, लैंगले रोप है, रिजिड ले रोप है, रेगुलर ले रोप है या कंबाइंड ले रोप है। तो राइट आंसर आपका लैंगले रोप, ठीक है, लैंगले रोप इस तरह से होता है। यहाँ देखिए कई तरह की होती है, जैसे यहाँ आप देखेंगे राइट हैंड लैंगले भी होता है, लेफ्ट हैंड ऑर्डिनरी ले होता है, लेफ्ट हैंड लैंगले होता है। जो ऑर्डिनरी ले होता है उसमें आपका वो सेम डायरेक्शन में ना होके अपोजिट डायरेक्शन में रहता है। यहाँ आप देखेंगे ना तो ये आपको सेम डायरेक्शन में मिलेगा। जो लैंगले होगा ना इसमें आपको सब क्या मिलेगा, सेम डायरेक्शन में मिलेंगी रोप्स, अगर इसको आप ऐसे खोलते हुए जाएंगे और देखेंगे उस केस में, ठीक है। अच्छा, रोप के पार्ट्स भी यहाँ जान लीजिए क्या क्या होते हैं। जैसे सबसे पहले एक नंबर जो होता है इसे पूरे को तो हम बोलते हैं वायर रोप, ठीक है। दूसरा जो बीच वाला ये पोर्शन होता है ना जिसमें ये सारे लिपटे हुए हैं, इसको हम लोग बोलते हैं कोर, ठीक है। थर्ड जो इस इसके ऊपर लिपटे हुए हैं उसे हम लोग कहते हैं स्ट्रैंड, ठीक है। स्ट्रैंड भी क्या होता है, पतले पतले वायर से मिलके बना होता है। एंड ये पांचवा है आपका सेंटर वायर जो स्ट्रैंड के बीच में रहता है। इतने पार्ट होते हैं आपके वायर रोप के, इनके भी इनको भी आप यहाँ पे याद कर सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, what the purpose of triangular frame base resting on ground in the frame of derrick lifting equipment. एक त्रिकोणीय फ्रेम का बेस क्यों बनाते हैं हम, जो डेरिक लिफ्टिंग एक तरह का ये भी इक्विपमेंट या क्रेन ही कह सकते हैं इसको, क्यों बनाते हैं, तो उसको बनाने का क्या पर्पज है। प्रिवेंट the vibration यानी कंपन को रोकता है वो, avoid slipping of load, load को फिसलने से बचाता है, प्रिवेंट इम्बैलेंस ऑफ लोड यानी लोड के संतुलन को रोकता है, या prevent base from moving under load, base को लोड के नीचे आने से रोकता है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, जो बेस है ना आपका उसे लोड के साथ जो है लोड के नीचे आने से क्या करता है, रोकता है। कुछ इस तरह से दिखता है, आप देखिए यहाँ पे ट्रायंगुलर बेस यहाँ पे बना हुआ है और यहाँ पे इसका लोड होता है, यहाँ पे इसका क्या होता है, लोड होता है आपका, ठीक है। नेक्स्ट है question, why foundation bolts are essential to machines. मशीनों के लिए फाउंडेशन बोल्ट जो है वो क्यों आवश्यक है। तो फाउंडेशन बोल्ट ऑब्जर्व वाइब्रेशन, मतलब जो मशीन का वाइब्रेशन होगा उसे क्या करेगा, ऑब्जर्व ना होके यहाँ एब्जॉर्ब होना था एक्चुअल में, ठीक है। क्या होना था, एब्जॉर्ब, मतलब जो वाइब्रेशन होगा उसे क्या करेगा, एब्जॉर्ब कर लेगा, ठीक है, अपने अंदर। अगला है होल्ड मशीन फर्मली, मशीन को मजबूती से पकड़ के रखते हैं। सी है इम्प्रूव the production, उत्पादन में सुधार करते हैं। डी है avoid shifting of machine, machine को शिफ्टिंग से बचाते हैं। तो देखिए इसका काम ही होता है कि मशीन को फर्मली यानी मजबूती से पकड़ के रखना उसके बेस पे, इसीलिए फाउंडेशन बोल्ट वगैरह लगाए जाते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दो सौ बत्तीस number, what the material of sling hooks. जो स्लिंग हुक है उसकी सामग्री क्या होती है? तो जो आपके स्लिंग हुक्स होते हैं उसकी सामग्री होती है आपकी हाई टेंसाइल स्टील। किसके बनाए जाते हैं वो? हाई टेंसाइल स्टील से बनाए जाते हैं, उच्च तनाव वाले इस्पात से बनाए जाते हैं स्लिंग हुक आपके। नेक्स्ट क्वेश्चन है what the name of this crane. इस क्रेन के बारे में बात हो भी चुकी, देखिए यहाँ ये मोनोरेल टाइप की लगी ना, इस पर ये चल रहा है, इसे हम लोग बोलते हैं गैंट्री क्रेन। क्या बोलते हैं? गैंट्री क्रेन बोलते हैं। पहले क्वेश्चन या दूसरे क्वेश्चन में हमने आपको इसका फिगर भी दिखा दिया था। जो पिलर जिप क्रेन है उसमें पिलर पे एक आर्म होती है, इस पर आपका क्रेन ट्रैवल करता है। ट्रैवलिंग क्रेन के बारे में बताया था हमने। ब्रैकेट जिप क्रेन, दीवार या किसी से एक ब्रैकेट लगा के उस पर क्रेन आपका ट्रैवल करेगा, उसे ब्रैकेट जिप क्रेन कहेंगे। अगला क्वेश्चन है what the purpose of dynamo eye bolt. काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। डायनेमो आई बोल्ट का उद्देश्य क्या है? लिफ्ट वर्टिकल लोड यानी ऊर्ध्वाधर भार को उठाना, लोअर हॉरिजॉन्टल लोड कम क्षैतिज भार, ठीक है, यानी हॉरिजॉन्टल लोड को लो करना, लिड इंक्लाइंड लोड या सस्पेंड रेडियल लोड। तो यहाँ पे राइट आंसर है लिफ्ट वर्टिकल लोड। इस तरह दिखता है आपका आई बोल्ट। देखिए ये आई बोल्ट आपका होता है। मान लीजिए आपकी कोई हैवी यहाँ पे एक मशीन है, तो इसमें ना लिफ्टिंग के लिए क्या होते हैं, यहाँ पे ऑलरेडी थ्रेड बनाए रहते हैं, ठीक है, अंदर थ्रेड आपकी कटी रहती हैं, उसमें आप क्या करते हैं, इनको टाइट कर देते हैं, ठीक है, इसमें टाइट कर देते हैं और यहाँ से आप क्रेन के थ्रू क्या करते हैं, इनमें जो लगी ना इसमें रोप वगैरह बांध के आप इससे लिफ्ट कर लेते हैं उसको, ठीक है। अगला क्वेश्चन है which crane consist of bridge constructed girder supporting a travelling hoist. Crane में ब्रिज गर्डर सपोर्ट होते हैं। हिंदी थोड़ा यहाँ आपको टफ दिखेगी, ठीक है। क्या होता है उसमें गर्डर बनाए गए रहते हैं, किसके लिए? होइस्ट को ट्रैवल कराने के लिए। तो ऐसी क्रेन को हम लोग बोलते हैं option number C overhead travelling crane, या इसी को ओ एच टी क्रेन भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ओ एच टी क्रेन। कुछ इस तरह से होती है। देखिए ये आपके क्या हो गए, गर्डर बनाए गए यहाँ पे, ठीक है। अब ये यहाँ पे, ठीक, क्या बनाए गए गर्डर, इस पर ये चलेगी, यहाँ पे रेल बन गई ना, इस पर ट्रैवल करेगी यहाँ भी, और क्रेन आपकी ट्रैवल करेगी ऐसे ऐसे में, ठीक है। मतलब आप ये पूरा जो बीम है ये इस पर ट्रैवल करेगा और आपकी जो क्रेन है वो इस बीम पे ट्रैवल करेगी। पूरा आप वर्कशॉप जो है ना इससे कवर कर सकते हैं, ठीक है। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, ओवरहेड ट्रैवलिंग क्रेन। अगला क्वेश्चन है दो सौ छत्तीस number, what the purpose of using lubricant. Lubricant यानी स्नेहक का उपयोग करने का पर्पज क्या है? तो स्नेहक हम क्यों उपयोग करते हैं? फ्रिक्शन को कम करने के लिए। फ्रिक्शन कम होगा तो टूट फूट कम होगी, मशीन की रिलायबिलिटी बढ़ेगी। अगर यहाँ ये ऑप्शन ना हो कि कहीं होता है इसमें कि मशीन की रिलायबिलिटी बढ़ाने के लिए, अवेलेबिलिटी बढ़ाने के लिए, दक्षता बढ़ाने के लिए, तो वो भी आपका राइट आंसर हो सकता था, जैसा प्रीवियस पार्ट में मिला भी था क्वेश्चन।
नेक्स्ट है question, how jib crane is use to move the load. जो जिब क्रेन है वो लोड को कैसे ले जाती है? रेडियली, वर्टिकली यानी लंबवत, हॉरिजॉन्टली यानी क्षैतिज, इंक्लाइंड यानी इंक्लाइंड एंगल पे, किसी एंगल पे। तो हमेशा जो जिब क्रेन होगी लोड को लिफ्ट करने के बाद कैसे ले जाएगी? हॉरिजॉन्टल, क्षैतिज ले जाएगी, ऐसा किसी एंगल पे या ऊपर उठा के आपको नहीं देगी, ठीक है। मान लीजिए लोड आपने उसमें उठा लिया, आप उसको हॉरिजॉन्टली ट्रैवल करा सकते हैं इधर से उधर वर्कशॉप में, इस तरह की है। अब यहाँ लोड कहाँ जाएगा आपका? लोड आप ऊपर उठा लिए, फिर क्या होगा? हॉरिजॉन्टली ट्रैवल कर सकता है इस पर। अब इधर इसको किधर घुमा नहीं सकते क्योंकि आर्म इसकी फिक्स है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है दो सौ अड़तीस number, which type of rope is used for heavy duty hoisting. Heavy duty hoist के लिए किस प्रकार की रस्सी का उपयोग किया जाता है? वायर रोप का, यार्न रोप का, कॉटन रोप का या मैनिला रोप का? देखिए कॉटन रोप, यार्न रोप ये सब नहीं यूज़ करेंगे, हमको वहाँ मजबूती चाहिए, हैवी ड्यूटी बोल रहा है ना, तो वहाँ पे हम लोग वायर रोप यूज़ करते हैं, जो तार की बनी रस्सियाँ होती हैं ना उनका यूज़ करते हैं, ऐसी होती हैं, देख लीजिए, ठीक है, इस तरह की। नेक्स्ट क्वेश्चन टू थर्टी nine यहाँ पे, which tool is used in inspection during the acceptance test of new machines. Video को प्लीज़ आप लोग लाइक कर दीजिएगा, लाइक बहुत कम आते हैं वीडियो पे, व्यूज़ तो आ, कम आ ही रहे हैं क्योंकि आप लोग तो पढ़ते नहीं हैं, अभी इतना एग्जाम आएगा तभी शायद पढ़ेंगे, बट प्लीज़ वीडियो को लाइक बटन जरूर दबाइएगा। नई मशीनों को स्वीकृत परीक्षणों के दौरान में निरीक्षण में किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? Which tool is used to in inspection of during the acceptance test of नई, कोई नई मशीन आई हो उसका आप एक्सेप्टेंस टेस्ट करेंगे तो किस उससे करेंगे, ठीक है, किस टूल से करेंगे, तो वो टूल आपकी होती है टेस्ट मैंड्रेल। क्या होती है? Test mandrel. देखिए स्टील रूल से नापते हैं आप कोई चीज़, प्लम बॉब से आप कुछ देखते हैं ना वर्टिकल है कि नहीं है, ट्राई स्क्वायर से भी आप मेजरमेंट लेते हैं, टेस्ट मैंड्रेल ऐसे भी आपको यहाँ सही आंसर दिख जाएगा। नेक्स्ट एक क्वेश्चन है यहाँ पे, which is used to align the machine tools accurately. Machine tools को सटीक रूप से संरेखित करने के लिए, अलाइन करने के लिए किसका उपयोग करते हैं? ट्राई स्क्वायर का, प्रिसीजन स्पिरिट लेवल का, स्टील रूल का या एल स्क्वायर का। राइट आंसर आपका option number B, precision spirit level का प्रयोग करते हैं। कुछ इस तरह से आपका स्पिरिट लेवल दिखता है। अगला क्वेश्चन है, which wire rope strands are twisted in the opposite direction. देखिए वहाँ हमने बात की ही थी, सेम डायरेक्शन में अगर है तो क्या होती है आपकी वो लैंग ले, ये लैंग ले है एक्चुअल में, एंड अगर अपोजिट डायरेक्शन में है तो क्या है वो रेगुलर ले रोप। क्या है? Option number A, regular lay rope, ठीक है। क्या क्या होते हैं देख लीजिए, एक होता है right regular lay, R R L जिसे बोलते हैं, एक होता है लेफ्ट रेगुलर ले, ठीक है, ये राइट साइड ऐसे चल रहा है, ये लेफ्ट साइड चलेगा। एक होता है R L L right lang lay, एक होता है एल एल एल, ठीक है, triple L left lang lay, ठीक, इसमें सेम डायरेक्शन, इसमें अपोजिट डायरेक्शन।
अगला क्वेश्चन है, what the operation performed during geometrical test on machines. Machine पर ज्यामितीय परीक्षण से पहले किए जाने वाले ऑपरेशन क्या हैं? तो ज्यामितीय परीक्षण, ज्योमेट्रिकल टेस्ट करने से पहले मशीन पे हम क्या करते हैं, लेवलिंग का काम करते हैं। मशीन को पूरा लेवल में किया जाता है, उसके बाद ज्योमेट्रिकल टेस्ट मशीन पे परफॉर्म किया जाता है। Next question, what the use for checking the horizontal and vertical level of machine. किसी मशीन के क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर स्तरों की जांच करने के लिए आप किसका उपयोग करेंगे? मेसन लेवल का, ब्लॉक स्पिरिट लेवल का, सिंपल स्पिरिट लेवल का या प्रिसीजन स्पिरिट लेवल का? तो वहाँ पे हम लोग यूज़ करते हैं ब्लॉक स्पिरिट लेवल का। एक ब्लॉक में आपका स्पिरिट लेवल फिक्स रहता है, इसका प्रयोग वहाँ पे किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, what the name of this crane. ये क्रेन देखिए कैसी, यहाँ पे ना कुछ ये लगा हुआ है ना, ठीक, ट्रक पे माउंट की गई है। इस ट्रक को यहाँ ड्राइवर बैठ के चला सकता है। तो क्या हो गई, ये ट्रक माउंटेड क्रेन हो गई, जिस पे माउंट कर दिया वही इसकी माउंटिंग हो गई, ट्रक माउंटेड क्रेन हो गई। एक्चुअल में वही वाली है, ये आप देखिए ना, यहाँ ट्रायंगुलर बेस दिया गया ना, उसी टाइप के, बट ये ट्रक पे माउंटेड है। अगला क्वेश्चन है, what material use as a grouting for steam turbines. Steam turbine के लिए ग्राउटिंग के रूप में किस सामग्री का उपयोग किया जाता है? यहाँ पे देखिए थोड़ा सा क्वेश्चन जो है निमी में जो सही आंसर आपका दिया वो लेड दिया, क्योंकि इसमें ऑप्शन भी और कुछ नहीं है। जनरली जो है यहाँ स्टीम टर्बाइन की ग्राउटिंग के लिए इपॉक्सी रेजिन वगैरह भी यूज किया जाता है, इपॉक्सी जो मटेरियल होते हैं उसका यूज किया जाता है। बट फिलहाल आपका लेड आंसर सही मिल रहा है, आप यहाँ पे लेड लगाएंगे क्योंकि हाई टेम्परेचर होता है इन सब में, तो उस जगहों पे ऐसे ग्राउटिंग के लिए यूज़ किया जाता है। सल्फर की ग्राउटिंग वहाँ करते हैं जहाँ कोई केमिकल रिएक्शन वगैरह वाला अगर कुछ हो तो वहाँ पे सल्फर की ग्राउटिंग की जाती है। तो फिलहाल यहाँ राइट आंसर आप लोग लेड लगा सकते हैं अगर ये क्वेश्चन आता है उस केस में, क्योंकि इपॉक्सी ऑप्शन यहाँ पे नहीं है। अगला क्वेश्चन है, what the name of foundation bolt. इस फाउंडेशन बोल्ट का आपको नाम बताना है, तो ये फाउंडेशन बोल्ट है आपका रॉल बोल्ट। क्या है? R A W L, rawl bolt बोलते हैं इसे। इसमें यहाँ ऐसे स्लॉट्स कटे होते हैं, तो इसको जब भी आप देखिएगा तो आप समझ जाइएगा रॉल बोल्ट है, option number C. Question number two forty seven है, what the purpose of crowbar. Crowbar का उद्देश्य क्या है? तो क्रो बार का उद्देश्य क्या है? टू रेज the load यानी भार उठाने के लिए, to suspend the load, load को निलंबित करने के लिए, सस्पेंड करने के लिए, to lift and move the load, भार उठाने और स्थानांतरित करने के लिए, या to lower the load, load को लोअर यानी नीचे करने के लिए। राइट आंसर है आपका option number C, to lift and move the load. ये काम होता है आपका क्रो बार का। दो सौ अड़तालीस नंबर क्वेश्चन है, which grouting process is unaffected by oil or grease. वही अभी पीछे बात हो रही थी ना, ऑयल या ग्रीस से कौन सा अनअफेक्टेड रहेगा, जिस पे कोई अफेक्ट ना पड़े, वो कौन सा ग्राउटिंग मटेरियल होगा या ग्राउटिंग प्रोसेस होगा, तो उसे हम लोग कहते हैं sulphur grout. Option number B, sulphur grout.
दो सौ उनचास नंबर क्वेश्चन है, how many type of test mandrels are available for geometrical test. Geometrical test यानी ज्यामितीय परीक्षण के लिए कितने प्रकार के टेस्ट मैंड्रल जो है उपलब्ध होते हैं? तो वो हैं आपके दो प्रकार के। ये दो प्रकार कौन कौन से होते हैं? एक होता है आपका mandrel with cylindrical measuring surface, ठीक है, and a taper shank, taper shank होगा, उसमें मेजरिंग सरफेस सिलेंड्रिकल होगी। दूसरा होता है cylindrical mandrel that can be held between centres, जो दो सेंटर के बीच में उन्हें हम रख सकें, सिलेंड्रिकल मैंड्रल होगी। ये दो टाइप की मैंड्रल आपकी जनरली आती हैं ज्योमेट्रिकल टेस्ट के लिए। क्वेश्चन नंबर दो सौ पचास है, why geometrical test is carried out while testing machine tool. Machine tool का परीक्षण करते समय ज्यामितीय परीक्षण क्यों किया जाता है? देखिए ज्यामितीय परीक्षण बहुत आवश्यक होता है, अगर आप नहीं कर पाते हैं उसे तो पूरी मशीन की जो एक्यूरेसी है ना उसका आप ग्रेडिंग नहीं कर पाएंगे। इसलिए करते हैं कि हम मशीन की एक्यूरेसी को ग्रेड कर सकें, ठीक है, कि कितनी एक्यूरेसी की मशीन है। तो मशीन टूल का परीक्षण यहाँ पे बहुत ज़रूरी हो जाता है। जो भी आपका मशीन टूल होगा, कटिंग टूल होगा, ठीक है, उसका परीक्षण किया जाएगा, उसकी स्क्वायरनेस, उसकी सरफेस का, सब चीज़ का यहाँ पे ज्यामितीय परीक्षण किया जाता है, उसकी ज्योमेट्री क्या है, ठीक। ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अब आती है आपकी बारी बोनस क्वेश्चन की। क्वेश्चन है which is the property of the oil catches fire and continues to be in flame. तेल का वह कौन सा गुण है जो आग पकड़ता है और आग फिर लगातार जलती रहती है? Flash point, fire point, pour point या ऑयलीनेस। जो भी राइट आंसर आप लोग कमेंट कीजिएगा। वीडियो कैसी लगी जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक और शेयर भी कीजिएगा, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लीजिएगा। Thank you, मिलते हैं अगली अपडेट साथ अगली वीडियो में। आप लोग ख्याल रखिएगा अपना।